साथियों, Python में हम सीख रहे हैं कंडीशनल स्टेटमेंट और इसके अंतर्गत लास्ट वीडियो में हमने सीखा था IF और if else. आज हम जानेंगे IF Elif Else के बारे में प्रैक्टिकली, तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो देखिए, लास्ट वीडियो में हमने सीखा था IF और Else के लिए कि यदि हमारी स्टेटमेंट ट्रू होती है IF की तो IF का रिजल्ट आए, और यदि फॉल्स होती है तो Else का रिजल्ट आए। अब यदि हमारे पास कंडीशन मल्टीपल कंडीशन है, मान लीजिए हमने स्टूडेंट्स के ग्रेड निकालने हैं या फिर उनके डिवीजन निकालने हैं कि किसी के भी नंबर या परसेंटेज इतने से ज़्यादा है तो फर्स्ट डिवीज़न, या फिर इतने से ज़्यादा है तो सेकंड डिवीज़न, या इतने से ज़्यादा है तो थर्ड डिवीज़न। तो इस प्रकार से मल्टीपल कंडीशन यदि हमारे पास हैं तो हम यूज़ करेंगे Elif का। Elif का मतलब Else और IF, यानी कि एक कंडीशन जब ट्रू नहीं होती है तो आगे जाएगा, दूसरी कंडीशन को चेक करेगा, वहाँ भी यदि ट्रू नहीं होती है तो फिर और आगे जाएगा, तीसरी कंडीशन को चेक करेगा, और वो भी ट्रू नहीं होती है तो लास्ट में Else की कंडीशन का रिजल्ट हमको डिस्प्ले कर देगा, राइट। उसके लिए मैं यहाँ पे स्टेटमेंट चेंज कर लेता हूँ। मैं ए को करता हूँ, यहाँ से इसको तो हटाता हूँ और करता हूँ मैं ए ग्रेटर देन सिक्सटी या फिर ग्रेटर देन इक्वल टू हम कर लेते हैं साथ में कि ए साठ और उससे ज़्यादा है तो हमारे पास रिजल्ट आ जाए यहाँ पे फर्स्ट डिवीज़न। और यदि हमने सेकंड कंडीशन भी हमारे पास है तब हम यहाँ पे Else यूज़ नहीं करेंगे, हम यहाँ पे करेंगे Else IF का यूज़। तो मैं यहाँ पे करता हूँ ई एल I F, ठीक है, Elif यूज़ करेंगे। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे जो ये गैप दिख रहा है, ये जो इंडेंटेशन आपको नज़र आ रहा है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, मैं एक बार यहाँ से वापस यहाँ पे Else यूज़ करता हूँ पहले तो, और यहाँ से इसको मैं हटा देता हूँ इंडेंटेशन को, और इधर मैं करता हूँ नो रिजल्ट। इसको मैं रन करता हूँ तो देखो यहाँ पे रन करते ही सिंपली हमारे पास एरर आ रही है सबसे पहले, है ना, इंडेंटेशन एरर दिखाएगा। तो यहाँ पे Python के अंदर इंडेंटेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत मायने रखता है। जो हमने यहाँ पे जितना स्पेस लिया है दूसरे के अंदर भी सेम उतना ही स्पेस हमारे पास आएगा तो ही ये रन करेगा, वरना ये इंडेंटेशन एरर यहाँ पे दिखाएगा, ठीक है। वापस से इसको हम इतना ही गैप डालेंगे, इक्वल गैप होना चाहिए, जितने स्पेस यहाँ पे हैं उतने स्पेस हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। अब मैं वापस से यहाँ पे Elif का यूज़ करता हूँ, Elif इसको वापस यहाँ पे रख लेते हैं, और Elif के अंदर दूसरी कंडीशन मैं देता हूँ, इधर से वापस से हम लेंगे, हमारे पास वेरिएबल ए है, a greater than equal to मैं करता हूँ फिफ्टी, तब हमारे पास क्या रिजल्ट आए, हमारे पास आ जाए सेकंड डिवीजन।
या फिर हम एक और डिवीजन देना चाहें तो फिर से हम करेंगे elif A greater than equal to forty, then फिर से हम करेंगे, यहाँ पे देखो फिर से हमने गैप देना पड़ेगा ना, प्रिंट करेंगे third division, right, third division हो गया। Else, अब लास्ट में हमको कोई रिजल्ट नहीं चाहिए, तब हम करेंगे प्रिंट, और प्रिंट के अंदर मैं दे दूंगा फेल, वरना फेल रिजल्ट आ जाए। तो यहाँ पे हमारी मल्टीपल कंडीशन हो गई है ना। पहली कंडीशन इसको थोड़ा नीचे खिसकाते हैं, देखिए हमारे पास यदि ए साठ से ज़्यादा और साठ के बराबर है तो फर्स्ट डिवीजन, यदि ए हमारा पचास और उससे ज़्यादा है तो सेकंड डिवीजन, चालीस और उससे ज़्यादा है तो थर्ड डिवीजन, वरना फेल। तो सबसे पहले क्या होगा, जैसे ही हमारी स्टेटमेंट रन करेगी IF की यदि ये कंडीशन ट्रू है तो यहाँ पे दिखाएगा फर्स्ट डिवीजन, यदि ये ट्रू नहीं है तो आगे जाएगा, Elif में चेक करेगा, यहाँ पे कंडीशन मैच कर रही है तो सेकंड डिवीजन आएगा, यहाँ भी मैच नहीं करती है तो फिर आगे जाएगा, यहाँ पे ये देखो ये गलत हो रहा है, Elif करेंगे पहले इसको हम, यहाँ पे मैच करेगा तो यहाँ पे दिखाएगा इसका रिजल्ट थर्ड डिवीजन, यहाँ भी मैच नहीं करता है तो लास्ट में Else का रिजल्ट आएगा फेल। ठीक है, इसको मैं सेव कर लेता हूँ और एफ टेन से रन करता हूँ। तो हमने यूजर इनपुट ले रखा है, यहाँ पे इनपुट डालेंगे, मैं डालता हूँ यहाँ पे 55 नंबर मैंने डाला, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे दिखा रहा है सेकंड डिवीज़न। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसको IF के अंदर ये मैच नहीं हुआ, ये 60 और उससे ज़्यादा नहीं है, ये कहाँ है, ये 50 और उससे ज़्यादा है, यहाँ पे मैच हुआ तो इसने दिखाया सेकंड डिवीज़न। फिर से हम इसको दोबारा से रन करते हैं, दूसरी कंडीशन डालते हैं, मैं डालता हूँ यहाँ पे 45, एंटर प्रेस करेंगे तो अब दिखा रहा है थर्ड डिवीज़न, है ना, क्योंकि ये 40 और उससे ज़्यादा है तो थर्ड डिवीजन। एक बार और चेक करते हैं, मैं करता हूँ यहाँ पे 39, एंटर प्रेस करेंगे, then अब फेल है, क्योंकि ये 40 और उससे ज़्यादा नहीं है, ऊपर की तीनों कोई भी कंडीशन मैच नहीं कर रही है, तो लास्ट में कहाँ पे आ गया, ये Else की पे आ गया और इसने फेल दिखाया। तो यहाँ पे हमने सीखा कि हम IF, Elif और Else का यूज़ किस प्रकार करेंगे। लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा लाइनें हो गई, काफ़ी टिपिकल हो गया, हमने सिंगल लाइन में लिखना है, कुछ कंपेरिजन ऑपरेटर्स यहाँ पे देने हैं, एंड या और का यूज़ भी हम कर सकते हैं, मल्टीपल कंडीशन हम एक साथ डाल लें, कैसे डालेंगे, और साथ में हम IF और Else का यूज़ करके एक सिंपल कैलकुलेटर बनाना बताएंगे। तो हमारे साथ बने रहिएगा, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर से मिलेंगे। इस वीडियो के बारे में हमें कमेंट्स में बताएं, हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।